प्रस्तुत है उन्सी प्रेम चंजी की कहानी ठाकुर प्रूवा जोखु ने लोटा मुह से लगाया तो पानी में सक्त बद्बू आई गंगी से बोला यह कैसा पानी है? मारे बास के पिया नहीं जाता गला सूखा जा रहा है और तू सड़ा पानी पिलाए देती है गंगी प्रती दिन साम पानी भर लिया करती थी कुवा दूर था बार बार जाना मुस्किल था कलव पानी लाई तो उसमें बू बिल्कुल न थी आज पानी में बद्बू कैसी? लोटा नाक से लगाया तो सचमुश बद्बू थी जरूर कोई जानवार कुवे में गिर कर मर गया होगा मगर दूसरा पानी आवे कहां से? ठाकुर के कुवे पर कौन चड़ने देगा? दूर से लोग डांट बताएंगे साहु का कुवा गाउं के उस सिरे पर है परनतु वहां भी कौन पानी भरने देगा? कोई तीसरा कुवा गाउं में है नहीं जोखु कई दिन से बीमार है कुछ देर तक तो प्यास रोके चुप पड़ा रहा फिर बोला अब तो मारे प्यास के रहा नहीं जाता ला थोड़ा पानी नाक बन करके पीलूं कंगी ने पानी न दिया खराप पानी से पीमारी बढ़ जाएगी इतना जानती थी परन्तु यह न जानती थी कि पानी को उबाल देने से उसकी खरापी जाती रहती है बोली यह पानी कैसे पियोगे? ना जाने कौन जानवर मरा है? कुएं से मैं दूसरा पानी लाए देती हूँ जोखु ने आस्चरे से उसकी ओर देखा पानी कहां से लाएंगे ठाकुर और साहु के दो कुएं तो हैं क्या एक लोटा पानी ना भरने देंगे हाथ पौँ तुडवा आएगी और कुछ न होगा बैट चुपके से ब्रम्हा देवता आशिर्वाद देंगे ठाकुर लाठी मारेंगे साहु जी एक के पांच लेंगे गरीबों का दर्द कौन समझता है हम तो मर भी जाते हैं तो कोई दुआर पर जहांकने तक नहीं आता कंधा देना तो बड़ी बात है ऐसे लोग कुए से पानी भरने देंगे इन सब्दों में कड़वा सत्य था गंगी क्या जवाब देती किन्तु उसने वह बदबूदार पानी पीने को न दिया रात के नौ बजे थे ठाके मांदे मजदूर सो चुके थे ठाकूर के दर्वाजे पर दस पांच बेफिक्रे जमा थे मैदानी बहादूरी का तो अब न जमाना रहा है न मौका कानूनी बहादूरी की बाते हो रही थी कितनी होशियारी से ठाकूर ने थानेदार को एक खास मुकदमे में रिश्वत दी और साफ निकल गए कितनी अकलमंदी से एक मारके के मुकदमे की नकल ले आए नाजीर और महतमीम सभी कहते थे नकल नहीं मिल सकती कोई पचास मांगता कोई सो यहाँ बेपैसे कौडी नकल उड़ा दी काम करने धंग चाहिए इसी समय गंगी कुए से पानी लेने पहुची कुपी की धुंदली रोशनी कुए पर आ रही थी गंगी जगत की आड में बैठी मौके क्या इंतजार करने लगी इस कुए का पानी सारा गाउं पीता है किसी के लिए रोका नहीं सिर्फ ये बदनसीब नहीं भर सकते गंगी का विद्रोही दिल रिवाजी पाबंदियों और मजबूरियों पर चोटे करने लगा हम क्यों नीच हैं और ये लोग क्यों उच हैं इसलिए कि ये लोग गले में तागा डाल लेते हैं यहां तो जितने हैं एक से एक छटे हैं चोरी ये करें, जाल फरेव ये करें, जूटे मुकद में ये करें अभी इस ठाकुर ने तो उस दिन बेचारे गडरिय की भेड चुरा ली थी और बाद में मार कर खा गया इन ही पंडित के घर में तो बारहों मास जुआ होता है यही साहू जी तो घी में तेल मिला कर बेचते हैं काम करा लेते हैं, मजूरी देते नानी मरती है किस-किस बात में हम से उचे हैं हम गली-गली चिलाते नहीं कि हम उचे हैं कभी गाउं में आ जाती हूं तो रस भरी आँखों से देखने लगते हैं, जैसे सब की छाती पर साप लोटने लगता है, परन्तु घमंड यह की हम उचे हैं, उए पर किसी के आने की आहट हुई, गंगी की छाती धगधग करने लगी, कहीं देख लें तो गजब हो जाए, एक लात भी तो नीचे ना उसने घड़ा और रसी उठा ली, और जुप कर चलती हुई, एक व्रिक्ष के अंधेरे साय में जा खड़ी हुई, कब इन लोगों को दया आती है किसी पर, बेचारे महंगू को इतना मारा की महीनो लहू थूपता रहा, इसलिए तो कि उसने बेगार न दी थी, इस पर ये लोग मुचे बनते हैं, उए पर इस्तरियां पानी भरने आई थी, इन में बात हो रही थी, खाना खाने चले और हुक्म हुआ कि ताजा पानी भर लाओ, घड़े के लिए पैसे नहीं है, हम लोगों को आराम से बैठे देख कर जैसे मर्दों को जलन होती है, यहां यह तो न हुआ कि कलसिया उठा कर भर लाते, बस हुकुम चला दिया कि ताजा पानी लाओ, जैसे हम लोगोंडिया ही तो हैं, लोगोंडिया नहीं तो और क्या हो तुम, रोटी कपड़ा नहीं पाती, दस पांच रुपए भी छीन जपट कर ले ही लेती हो, और लोगोंडिया कैसी हो करते मर जाओ, पर किसी का मुह ही सिधा नहीं होता, दोनों पानी भर कर चली गई, तो गंगी व्रिक्ष की छाया से निकली और कुए के जगत के पास आई, बेफिक्रे चले गए थे, ठाकुर भी दर्वाजा बंद कर अंदर आंगन में सोने जा रहे थे, गंगी ने छणिक स किसी तरह मैदान तो साफ हुआ, अमरित चुरा लाने के लिए जो राजकुमार किसी जमाने में गया था, वह भी सायद इतनी सावधानी के साथ और समझ बूझ कर न गया होगा, गंगी दबे पाउं कुए की जगत पर चड़ी, विजय का ऐसा अनुभा उसे पहले कभी न दाएं बाएं चौकनी द्रिष्टी से देखा, जैसे कोई सिपाही रात को सत्रू के किले में सुराख कर रहा हो, अगर इस समय वह पकड़ ली गई, तो फिर उसके लिए माफी या रियायत की रत्ती भर उमीद नहीं, अन्त में दिवताओं को याद करके उसने कलेजा मत बूत किया और घड़ा कुए में डाल दिया, घड़े ने पानी में गोता लगाया, बहुत ही आहिस्ता, जरा भी आवाज ना हुई, गंगी ने दो-चार हाथ जल्दी-जल्दी मारे घड़ा कुए के मुह तक आ पहुचा, कोई बड़ा सहजोर पालवान भी इतनी तेजी से ना खींस सकता था, गंगी जोकी की घड़े को पकड़ कर जगत पर रखे कि एका एक ठाकूर सहब का दरवाजा खुल गया, सेर का मुह इससे अधिक भयानक ना होगा, गंगी के हाथ से रसी छूट गई, रसी के साथ घड़ा धड़ाम से पानी में गिरा, और कई छण तक प कोटा मुह से लगाए, वही मैला गंदा पानी पी रहा है, तो ये थी मुंसी प्रेम चंजी की कहानी, तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार